इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे E C S T ten का जो आज का पहला मैच होगा C R C versus S N A के बीच, इसके बारे में। तो भाई जैसा आपको मालूम है आज से ई सी एस ऑस्ट्रिया स्टार्ट हो रही है और ये वाला मैच जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो ये इस सीरीज का पहला मैच है और दोनों टी, जो टीमें हैं वो भी पहला पहला मैच खेलेंगी। तो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां हम ये देखेंगे कि दोनों टीम की तरफ से कौन-कौन ओपन करेगा, साथ ही में प्लेयर का स्टेट्स क्या है, बॉलिंग अटैक में कौन सा बॉलर डेथ ओवर्स में आएगा, कौन से बॉलर ऐसे हैं जो दो दो ओवर बॉलिंग के चांस रखते हैं। ओवरऑल मैं बोल सकता हूँ कि यार वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूरा देखना है। नाइट वाला जो मैच था आईपीएल का, देखिए दो प्लेयर मेरे खेले भी नहीं थे, एक तो जोई रूट बैटिंग करने नहीं आया था और एक आपका एडम जेम जेम्पा को देखिए पता, एक तो मैं कल मैदान में था ना, तो वहाँ पे क्या है मतलब एक्साइटेड में पता ही नहीं लगा कि कितने कितने स्पिन बॉलर खेल रहे हैं। तीन तो पहले खेले थे, कहाँ से भाई एडम जेम्पा आता। बट फिर भी मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन बहुत सॉलिड था। इवन मैंने आपको यूट्यूब पे भी कैप्टन संजू सैम, ये यूजी चहल दिया था जिसने चार विकेट लिए और वीसी सैमसन, सैमसन ने भी काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी। तो ओवरऑल मैं बोलूँगा बहुत अच्छा विन किया होगा। मैंने विन की, मेरी अगर विनिंग की बात करता हूँ उन्नीस लाख रुपए मैंने विन किए थे, जो मैंने आपको शेयर भी किया था विथ वीडियो प्रूफ, जिससे आपको कोई डाउट ही नहीं आए। तो उम्मीद करता हूँ उसी की तरह ये वाला मैच भी हम काफ़ी अच्छी तरीके से विन करें। और देखिए ये वाला जो वीडियो अभी आप लोग देख रहे हो ना, सबसे पहला पॉइंट तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में फ्री गिव अवे है और गिव अवे उन्हीं लोगों के लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, ज़रूर कर लेना, ताकि जब अगली वीडियो आए ना वो आप लोग को मिले। साथ ही जो गिव अवे की कंडीशन है वो भी आपको पूरी, मतलब आपकी पूरी हो जाए, क्योंकि मैंने अभी जस्ट बोला है थोड़ी देर पहले कि गिव अवे उन्हीं लोगों के लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। गिव अवे क्या है वो आगे देख लेंगे। उसी के अलावा जैसे अभी आप ये मैच खेल रहे हो, अब आपको पता है भाई ये टी टेन फॉर्मेट है। टी टेन फॉर्मेट है तो गेम कहाँ पे डिपेंड होगा, गेम डिपेंड होगा टॉस के ऊपर। तो टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम आएगी, जिसके साथ मैं खेलता हूँ, जिसके साथ मेरा इन्वेस्टमेंट होता है, वो आप लोगों को टेलीग्राम पे मिलेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, ज़रूर ज्वाइन कर लेना जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है। देखिए कई बार ऐसा भी होता है कि नए नए प्लेयर खेलते हैं जिनका स्टेट्स मेरा वीडियो में नहीं होता है, है ना, तो वो अगर खेले तो उनका जो स्टेट्स होगा वो भी मैं शेयर कर दूंगा। साथ ही जस्ट लाइक मान के चलिए कि बैटिंग ऑर्डर भी अभी ये लोग जो है ना सही देते हैं, तो बैटिंग ऑर्डर आपको मिलेगा और टीम तो आपको मिलेगी। तो टेलीग्राम एक बहुत बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से जो भी लोग नहीं जुड़े ज़रूर जाके ज्वाइन कर लेना। देखिए यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ इस मैच के बारे में, सबसे पहले वेन्यू के बारे में बात करेंगे तो सीवन क्रिकेट ग्राउंड लोअर ऑस्ट्रिया के अंदर ये मैच होगा, जहाँ पे अभी रिसेंट के पांच जो मैचेस खेले गए थे ना, रिसेंट की बात कर रहा हूँ मैं, लास्ट के पाँच मैच की, ठीक है। उसमें पाँच मैचेस में बैटिंग फर्स्ट दो जीती और बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच जीती है। उसी के अलावा बैलेंस विकेट रहता है यहाँ पे। एवरेज स्कोर 100 से लेके 110 का है। टॉस विनर टीम बॉलिंग करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप नॉर्मली देखोगे ना तो चेंजिंग यहाँ पे आसानी से होती है। उसी के अलावा यहाँ पे हम बात करते हैं प्रोबेबल इलेवन की। देखिए, हो सकता है इनकी प्रोबेबल इलेवन में जो अभी आप लोग बैटिंग ऑर्डर देख रहे हो ना, उसमें चेंजेस हो जाए, क्योंकि बस मुझे एक ही चीज़ का डर है और वो है शादनान खान का, क्योंकि शादनान खान जो है ना ओपन करता है। अब शादनान ओपन इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया है क्योंकि अगर आप नॉर्मली देखोगे ना तो बिलाल जलमाई भी इवन ये तो अब जो टीम ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया की जो इंटरनेशनल टीम है ना, वहाँ से ओपन करता है। तो लीग में तो मैं एक्सपेक्ट करूँ ओपन करेगा ही करेगा, बट शादनान की जो टीम थी ना पहले, वो ये बंदा ओपन कर, अलग अलग टीम में थे दोनों, तो इसलिए आ, हो सकता है देखिए शादनान ओपन कर ले, ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। बस इसी का थोड़ा सा डर है, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखिए सबसे पहले अभी जो हम एक्सपेक्टेड है ना वो देख लेते हैं। बशीर अहमद बिलाल जलमाई ओपन करेंगे और वहीं पे बशीर, ये सॉरी बश हाँ से ये बशीर खान, फिर बशीर खान वन डाउन आएंगे, फिर शादनान खान है, जावेद जदरान है, ये बैटिंग में नीचे भी आ सकता है और इवन हिटिंग के लिए कभी भी प्रमोट हो सकता है। साजिदुल्ला सैफ़ी है और उसके बाद आएंगे खंगना हमदर्द, अब्दुल वासिद, अब्दुल वासिद बासित है, अब्दुल नासिर है, उसके बाद जावेद अफ़गान है और वकार जलमाई है। मोस्ट लाइकली शादनान और वकार जलमाई पावर प्ले में आएंगे। देखिए मैं आपको बॉलिंग अटैक पहले दो दो ओवर का दिखाता हूँ, क्योंकि इनका जो बॉलिंग अटैक है ना पावर प्ले और डेथ वाला, ये चेंज हो सकता है, जिसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है ना वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम दो दो ओवर देखते हैं जो मतलब हाई चांसेस है जिनके दो दो ओवर करने के। सबसे पहले जो नाम आता है वो आता है यहाँ पे बशीर खान का, मेन बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है, इनसे आप लोग दो ओवर ज़रूर एक्सपेक्ट कर सकते हो। जावेद जदरान से आप लोग दो ओवर एक्सपेक्ट कर सकते हो। कितने ओवर हुए? चार ओवर हो गए ना। उसी के साथ साथ अगर मैं दो ओवर्स की बात करता हूँ इनके अलावा, तो इनके अलावा आप लोग को जो ये देख रहे हो साजिदुल्ला सैफी लेग स्पिनर है, ये भी आपको मोस्ट से मोस्ट चांसेज ये दो ओवर देगा। हुए कितने? छः ओवर ना। अब जो बाकी के चार ओवर है ना उसमें देखिए अब्दुल नासिर है, इनके पास क्या है बॉलिंग अटैक ज़्यादा है। और इवन मैंने अभी तो जो शादनान और ये बिलाल जलमाई है इनका नाम तक नहीं लिया है, ये भी बॉलिंग करते हैं, लेकिन इनका बॉलिंग अटैक थोड़ा सा क्या है आ, बताना मुश्किल है। बाकी जिन तीन का मैंने नाम लिया है ना, आप उनसे ओवर्स का एक्सपेक्टेशन कर सकते हो। और पावर प्ले में मोस्ट लाइकली आपको बशीर दिखेंगे, और बशीर अगर ये जो ओपन है शादनान करते हैं बॉलिंग में तो आ सकते हैं, वरना फिर डेथ की अगर मैं बात करता हूँ ना तो जावेद जदरान आपको डेथ ओवर्स में लगभग फिक्स से दिखने वाले हैं। और ये डेथ ओवर्स में जस्ट लाइक आप मान सकते हो कि शादनान खान, वकार जलमाई या बशीर खान में से किसी एक के साथ आएंगे। मैंने हालांकि मेंशन नहीं किया है जावेद को, बट ये चीज़ मैं आपको नॉर्मली वैसे भी बता सकता हूँ। ये बेंच के प्लेयर हैं जो अगर खेलते हैं तो स्टेट्स आपके सामने, बाकी मुझे लगता नहीं है क्योंकि जो मेन बॉलर है वो जो मेन प्लेयर है ना वो खेलने चाहिए। ऐसे नहीं की तरफ से अगर मैं बात करता हूँ ना तो नवीन विजय सेकारा उनतीस मैच में उन्नीस विकेट, सात सौ आठ रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट है, दो हज़ार बीस से दो हज़ार बाईस तक का ओपनर प्लेयर है। ये ओपन करेगा दोस्तों यहाँ से रेहान अहमद के साथ जो विकेट कीपर है, ठीक है। उसी के साथ साथ लकमल कस्तूरी वन डाउन आएंगे, लेग ब्रेक गुगली बेहतरीन विकेट टेकर बॉलर है और साथ में आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग देंगे, इसका मतलब हो गया captain material player. After that आएंगे यहाँ से अरमान रंधावा, अरमान रंधावा ग्यारह मैच में छः विकेट और दो सौ चौरानवे रन। श्याम सत्यम सुभाष है छत्तीस मैच में इनके अड़तीस विकेट से। शरण गिल सैंतीस मैच में अट्ठारह विकेट, शिवम सुभाष सत्ताईस मैच में चार विकेट, बासित इकबाल तेईस मैच में सोलह विकेट, साथ ही में चौरानवे रन। उसके बाद दिवित विजय सेकारा सत्ताईस मैच में उन्नीस विकेट। उसके बाद आएंगे करुण खन्ना जिनके उन्नीस मैच में तैंतीस विकेट है, मेन बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ से नौमान आरिफ है, पंद्रह मैच में तेरह विकेट है, ऑफ स्पिनर है, ठीक है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिकॉर्ड है इनका मैक्सिमम प्लेयर्स का, और ये वैसे भी नए नए प्लेयर खेल रहे हैं। उसके बाद अभी हम बात करते हैं पावर मेन प्लेयर्स की और पावर प्ले और डेथ बॉलर्स की। नवीन दिवित और वहीं पर सत्यम सुभाष से आप पावर प्ले एक्सपेक्ट कर सकते हो। मिडल में नौमान आरिफ, दिवित, विजय शेखर, लकमल कस्तूरी और डेथ ओवर्स में करुण खन्ना, लकमल कस्तूरी और सत्यम सुभाष। देखिए इनके मेन बॉलर्स की मैं बात करता हूँ ना तो लकमल कस्तूरी इनका मेन बॉलर है, उसी के साथ साथ यहाँ पे सत्यम सुभाष इनका मेन बॉलर है। यहाँ पे आप देखोगे तो करुण खन्ना इनका मेन बॉलर है। अब ये तीन मेन बॉलर है, स्पिन बॉलर है। फास्ट बॉलिंग की अगर मैं बात करता हूँ ना तो नवीन विजय सेकारा से आप ओवर का एक्सपेक्टेशन कर सकते हो, और वहीं पे अगर आप नॉर्मली देखोगे तो जस्ट लाइक आप मान सकते हो दिवित विजय सेकारा से भी आप दो ओवर एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब इनमें से ओवर जो है ना उन्हीं के कटेंगे जब जैसे कि कोई प्लेयर बॉलिंग कर रहा हो और एक ही ओवर में ज़्यादा रन खा गया हो, ठीक है। ये बेंच के प्लेयर हो गए, ये मेडल और पावर प्ले और डेथ हो गया। और उसी के अलावा अब हम बात करते हैं डेमो टीम की। फाइनल टीम देखिए मैंने आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही बोल दिया है कि टेलीग्राम पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर ज्वाइन कर लेना जिन्होंने नहीं किया है। तो अभी मैं आपको डेमो टीम दिखा देता हूँ जो मेरी रहने वाली है। देखिए सबसे पहले मैं आपको विज़न की टीम दिखा रहा हूँ, बाकी सेम ही टीम रहेगी, ठीक है, कोई चेंज भी नहीं है, वरना मैं ड्रीम मतलब यही टीम आप ड्रीम पे भी लगा सकते हो, कोई बड़ी आपको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि जो प्लेयर जहाँ पे होने चाहिए वही हैं। और देखिए विकेट कीपर सेक्शन में बी अहमद और आर अहमद दोनों ही है ना अच्छे प्लेयर है, दोनों ही इक्वल लेवल के प्लेयर हैं। बाकी बी अहमद की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग है तो मैं इनसे विकेट कीपिंग में कुछ कैचेस स्टंपिंग भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, और ओपनिंग तो करेगा ही आर अहमद की तरह, और हिटिंग भी दोनों इक्वल है, तो मैं बी अहमद के साथ ही जा रहा हूँ। अभी आप आ जाइए बैटिंग सेक्शन में, सफ़ी साजिदुल्ला विकेट टेकर बॉलर है, है ना, तो इनको मैंने पिक किया। सत्यम सुभाष भी विकेट टेकर बॉलर है, और शादनान खान में तो इवन मैं वीसी में कंफ्यूज हूँ, तो भाई इनको तो ड्रॉप करना ही नहीं है। शादनान खान तगड़ा हीटर है और बॉलिंग भी करेगा, एक दो ओवर करिए कहीं करेगा ही करेगा लगभग। फिर बिलाल जलमाई है और नवीन विजय सेकारा, जावेद जदरान और यहीं पे बशीर खान, ठीक है। बशीर खान इंपॉर्टेंट है भाई, ड्रॉप बिल्कुल मत करना।
कहीं रंधावा के लेने के चक्कर में आप ड्रॉप कर दो, रंधावा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। फिर आएंगे डी विजय सेकारा, वकार जलमाई और यहीं पे लकमल कस्तूरी। फिलहाल ये मेरी डेमो टीम है, ठीक है। जो भी चेंजेस होंगे ना टीम के अंदर, उसका मैं ऑलरेडी आपको स्टार्टिंग में बोल चुका हूँ कि फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी। तो अब जो ये टीम है ना, इसमें कैप्टन मेरे रहेंगे बिलाल जलमाई और वाइस कैप्टन में थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ कि भाई मैं शादनान खान के साथ जाऊँ, बसीर खान के साथ जाऊँ या नवीन विजय सेकारा के साथ, ठीक है। फिलहाल मैं थोड़ा सेफ प्ले कर रहा हूँ, यानी captain Jalmai, vice captain Naveen Vijay Sekara. बाकी जो चेंजेस होंगे ना टीम में वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। शादनान को वीसी नहीं बनाने का रीज़न है कि यही है कि यार बॉलिंग अटैक में ऑलरेडी इनके पास बहुत सारे बॉलर है, शादनान ने बॉलिंग नहीं की तो भाई नवीन विजय सेकारा बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, समझ रहे हो। तो इसीलिए मैं फिर शाद और फिर शादनान चौथे पे भी आ सकता है, तो शादनान को वीसी करना काफ़ी रिस्की सा हो गया है। बाकी देखिए मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा यार, जो बैटिंग ऑर्डर आएगा ना उसके हिसाब से हम चीज़ें कन्वर्ट कर लेंगे टीम्स के अंदर, ठीक है। कैप्टन बिलाल जलमाई है, वाइस कैप्टन नवीन विजय सेकारा है। उसी के अलावा जो चेंजेस होंगे टीम्स के अंदर वो टेलीग्राम पे आपको मिल जाएंगे। अच्छा, अब मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में एक बात बोली थी कि यार इस वीडियो में गिव अवे रहने वाला है, तो बहुत सिंपल गिव अवे है, बल्कि जो बंदा जितना जल्दी वीडियो देखेगा ना उसका उतना ही ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि देखिए गिव अवे का विनर टाइम के बेस पे आएगा और एक ही विनर आएगा। अमाउंट ढाई सौ रुपये है और सीधा फ्री में आपको कुछ भी नहीं करना है, एक, एक comment करना है। comment यही है कि इस मैच में जो टीम बिलाल जलमाई की टीम है, यानी कि एग्जाम्पल के लिए लाइक ये टीम है CRC, है ना, तो CRC की तरफ से सबसे ज़्यादा Dream11 में किसके पॉइंट आएंगे और जो सेकंड टीम है SNA, इसकी तरफ से सबसे ज़्यादा Dream11 में पॉइंट किसके आएंगे, ये जिसका आंसर सही होगा पहले वो फ्री में ढाई सौ रुपये जीत जाएगा, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना, जो गिव अवे की कंडीशन है वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए आप लोग को, वीडियो को लाइक करना चाहिए और comment एक ही करना, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। और comment आपको जो टॉस ये मतलब मैच की डेडलाइन होती है ना उससे पहले पहले ही वैलिड होगा। अगर आप उसके बाद वैलिड मतलब comment करते हो, चाहे एक मिनट बाद ही करो, सही ही comment हो, लेकिन आपको प्राइस नहीं मिलेगा। वैलिड टाइम तक यानी कि डेडलाइन एंड तक ही comment वैलिड है, वरना फिर आपको कोई प्राइस नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लेना, आगे भी ऐसे ही गिवअवेज आते रहेंगे। फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं।